नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं अनु तेल के बारे में और मैं आपको इस तेल के बारे में पूरी जानकारी देने वाली हूँ, जैसे कि इस अनु तेल के उपयोग से कौन-कौन से फायदे होते हैं, इसे आपको यूज़ कैसे करना है, इसकी मात्रा कितनी लेनी चाहिए, इसके नुकसान क्या होते हैं, इसके इंग्रेडिएंट कौन-कौन से हैं, ये कौन-कौन सी समस्याओं में फ़ायदेमंद है और इसका Full Review आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। इसके लिए आप इस वीडियो को एंड तक देखें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके पैकिंग की। तो प्राइस के हिसाब से इसकी पैकिंग काफ़ी अच्छी की गई है। तो इसके पैकिंग के ऊपर जितनी आवश्यकता है उतना ध्यान दिया है और इसके लिए एक प्लास्टिक कंटेनर यूज़ किया गया है। तो इसकी पैकिंग काफ़ी अच्छी तरीके से की गई है, जिससे कि इसके लीकेज के कोई चांसेस नहीं होते हैं, जिससे कि आप इसे कहीं पर भी कैरी कर सकते हैं। और अगर बात करें इसके प्राइस की, तो मात्र पच्चीस रुपए में आपको ये बीस एम एल का ड्रॉप आता है। तो इस तेल के फ़ायदों के मुकाबले ये बहुत ही कम प्राइस के साथ आता है। बहुत ही सस्ती और अच्छे क्वालिटी की दवा आपको सिर्फ पच्चीस रुपए में मिल जाती है। ये अनु तेल आपको किसी भी पतंजलि स्टोर पर आसानी से मिल जाता है या फिर आप इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। और अगर बात करें इसके इंग्रेडिएंट की, यानी कि कौन-कौन सी चीज़ों को मिलाकर इसे बनाया गया है, तो इसके अंदर 20 से 25 हर्बल जड़ी बूटियां मिलाई गई है, जो आप यहां पर पढ़ सकते हैं। और इसके मुख्य इंग्रेडिएंट की बात करें तो इसमें है महेंद्र जल, गोट मिल्क, सफ़ेद चंदन, अगर, तेज पत्ता, दारू हल्दी, मुलेठी, बला, छोटी इलायची, वावडिंग, नागरमोथा, दालचीनी, शतावर, कमल केसर और तिल ऑयल। तो ये एक आयुर्वेदिक तेल है जो आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से बनाया गया है। ये सौ प्रतिशत शुद्ध तेल है और मार्केट में जो बाकी अनु तेल आते हैं उनकी प्राइस बहुत ही ज़्यादा होती है, लेकिन ये पतंजलि का अनु तेल बहुत ही सस्ते दामों में अच्छी क्वालिटी और शुद्धता के साथ आता है। साथ ही इसके मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो इसे पतंजलि के दिव्य फार्मेसी के द्वारा बनाया गया है।
इसका शेल्फ लाइफ तीन साल का आता है, जिससे कि आप इसे लंबे समय तक यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस तेल के फ़ायदों की। अगर आपको साइनस की प्रॉब्लम है तो आप साइनस साइनोसाइटिस के लिए प्रतिदिन चार चार बूंदे नाक में अणु तेल की डालते हैं तो इससे आपका बंद नाक खुल जाता है। साथ ही जो कफ है, नाक का जो फूला हुआ मांस है, वो धीरे धीरे कम होना शुरू हो जाएगा। और नाक की जो बड़ी हुई हड्डी होती है वो धीरे धीरे कम होनी शुरू हो जाएगी। तो धूल मिट्टी की वजह से आपको कोई एलर्जी होती है तो वो भी अणु तेल के उपयोग से ठीक हो जाती है। तो वायरल इन्फेक्शन, साइनस, एलर्जी की समस्या में अणु तेल काफ़ी फायदेमंद होता है। नाक की एलर्जी होने पर आपको अणु तेल की चार चार बूंदें सुबह खाली पेट नाक में डालनी है, इससे आपकी एलर्जी ठीक हो जाएगी। किसी किसी के नाक में कफ बलगम ज़्यादा बढ़ जाता है तो अणु तेल के उपयोग से कफ बलगम निकल जाएगा। साइनस सर्दी जुकाम की वजह से जो बंद नाक है वो खुल जाएगा। साइनस नज़ले से कई सारी समस्या होती है, जैसे आँखों की देखने की क्षमता कम हो जाती है, नज़र कमज़ोर होती है, आँखों पर चश्मा लगता है, बाल सफ़ेद हो जाते हैं, कानों से कम सुनाई देने लगता है, पोलिप्स बढ़ जाते हैं, यानी कि नाक में मांस बढ़ता है, नाक की हड्डी अंदर से बढ़ जाती है, नाक बंद रहता है, स्वर विकृत हो जाता है, सांस लेने में तकलीफ होती है। तो कफ बलगम बहुत ज़्यादा नाक में बढ़ना, सांस लेने में दिक्कत होना, नाक बंद होना, ये सारी समस्या साइनस नज़ले की वजह से होती है। तो साइनस की समस्या वाले रात को ठंडी चीज़ें ना खाएं, खाना जब गर्म हो तभी खाएं, ठंडे खाने का सेवन ना करें, कोल्ड ड्रिंक्स खट्टी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। साथ ही रात को चावल ना खाएं, तली हुई फ्राई चीज़ों का सेवन ना करें। साइनस में ठंडा पानी ना पिए, गर्म पानी पिए, तली घी वाली चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए। साथ ही अगर आपको साइनस की समस्या है तो आप भस्त्रिका तीन से पाँच मिनट, कपालभाति प्राणायाम दस से पंद्रह मिनट और अनुलोम विलोम प्राणायाम बीस से पच्चीस मिनट, तो आप इन तीन प्राणायाम को सुबह शाम रोज़ की दिनचर्या में शामिल करें। तो ये अणु तेल बाल, नाक, कान, आँख, गले के सभी रोगों में लाभकारी है। अणु तेल के उपयोग से गले के इन्फेक्शन, गले के बाकी रोगों में फायदा होता है।
अणु तेल को सिर्फ नाक में डालने से आँख, कान, नाक, गला, बालों के सभी रोग दूर होते हैं। आँखों की जो समस्याएं होती है, जैसे आंखें कमज़ोर होना, आंखों पर चश्मा लगना, कम दिखाई देना, आंखों की रोशनी कम होना और कान की समस्या जैसे कम सुनाई देना, कान में बार बार दर्द होना, नाक की समस्या, साइनस, नज़ला, एलर्जी, नाक बंद होना, नाक और नाक के बाहरी हिस्से में कफ, बलगम जमना, पुराना सर्दी जुकाम, गले की समस्याएं जैसे स्वर विकृत होना, गले में सूजन होना, गला खराब होना, इन्फेक्शन, दर्द होना, बालों की समस्या, उम्र से पहले बालों का सफ़ेद होना, बालों का झड़ना, डैंड्रफ, इन सभी समस्याओं में अणु तेल फायदा पहुंचाता है। अणु तेल के प्रयोग से मस्तिष्क को ताकत मिलती है, मस्तिष्क की कार्य करने की क्षमता बढ़ जाती है। मस्तिष्क का द्वार रूप नाक होता है, तो अगर हम नाक में तेल डालते हैं तो इससे गले के ऊपर के सभी रोगों में फायदा होता है। अणु तेल से बालों की ग्रोथ बढ़ती है, बाल काले घने होते हैं, भूलने की बीमारी में लाभ होता है, एकाग्रता कंसंट्रेशन बढ़ जाता है, सामान्य सिर दर्द, माइग्रेन में लाभ होता है, आंखें कान लंबे समय तक अच्छे रहते हैं, आवाज़ अच्छी रहेगी, नाक की कोई समस्या नहीं होगी, सांस लेने में दिक्कत नहीं आएगी, सांस फूलने की बीमारी दूर होगी। नस्य करने से सिर दर्द, पुराना जुकाम, एलर्जी, बार बार छींके आना, नाक से पानी बहना आदि समस्याओं में अणु तेल का प्रयोग करने से चमत्कारिक लाभ होते हैं। भूलने की बीमारी में लाभ होता है। जिन लोगों को भूलने की बीमारी है, बार बार कोई भी चीज़ भूल जाते हैं, याददाश्त कमज़ोर होती है, उसमें भी काफ़ी लाभ मिलेगा। साथ ही ये मस्तिष्क के जो सेल होते हैं उसे एक्टिवेट करता है, जिससे कि मस्तिष्क की कार्य करने की क्षमता बढ़ जाती है, चेहरे के ग्लो को बढ़ाता है। नस्य लेने का विधान प्राचीन काल से चला आ रहा है। नस्य लेने से आपके बाल काले रहते हैं, नस्य लेने से आंखों की रोशनी ठीक रहती है, कान ठीक रहते हैं। नस्य करने से नींद अच्छी आती है, याददाश्त बढ़ती है, आंखों की रोशनी बढ़ जाती है, चेहरा अच्छा रहता है। अणु तेल अंदर से पूरे रेस्पिरेटरी ट्रैक को क्लीन करता है। अब देखते हैं कि अणु तेल को यूज़ कैसे करना है। तो आप अणु तेल की दो से चार या चार चार बूंद सुबह या रात को प्रतिदिन नाक में डालें। तो अणु तेल को आपको लगातार यूज़ नहीं करना है, दो तीन महीनों तक यूज़ करें और फिर थोड़े दिन का गैप रखिए। और अगर आपको साइनस, कफ, बलगम, पुरानी सर्दी, बाल, आँख, कान की कोई शिकायत है तो इसे तब तक ही यूज़ करें जब तक आपका रोग ठीक नहीं हो जाता है। हालाँकि सामान्य लोग भी इसे यूज़ कर सकते हैं, यानी कि जिनको कोई बीमारी नहीं है, लेकिन लगातार लंबे समय तक यूज़ नहीं करना है। अणु तेल को नाक में डालने के बाद चार से पाँच मिनट ऐसे ही लेट जाइए। तेल को नाक में डालने के बाद आपको तेल को अंदर की तरफ खींचना नहीं है, नहीं तो पूरा तेल गले में चला जाएगा। इससे आपको इस तेल का लाभ नहीं होगा। इसीलिए नाक में तेल डालकर चार से पाँच मिनट ऐसे ही लेट जाए। इससे तेल मस्तिष्क की तरफ जाता है, जिससे हमें अणु तेल का पूरा लाभ मिल जाता है। इस अणु तेल को आपको डॉक्टर की सलाह से ही यूज़ करना है, क्योंकि हर किसी के शरीर की मेडिकल हिस्ट्री अलग-अलग होती है, तो इसे आपको वैद्यकीय परामर्श से ही यूज़ करना है। और अगर बात करें इसकी मात्रा की, तो दो बूंद से लेकर चार बूंद तक आप इस अणु तेल का प्रयोग कर सकते हैं। अब बात करते हैं इस तेल के नुकसान की, तो नुकसान की बात करें तो इसके कोई नुकसान, साइड इफ़ेक्ट नहीं होते हैं। ये एक आयुर्वेदिक तेल है जो आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से बनाया जाता है। अब देखते हैं कि ये कौन-कौन सी समस्याओं में फ़ायदेमंद है। अणु तेल को आप साइनस, नज़ला, नाक बंद होना, नाक की हड्डी बढ़ना, पोलिप्स यानी कि नाक में मांस बढ़ना, सिर दर्द, माइग्रेन, एलर्जी, पुराना सर्दी जुकाम, बालों का सफ़ेद होना, बालों का गिरना, डैंड्रफ, गला खराब होना, कानों से कम सुनाई देना, आँखों पर चश्मा लगना, नज़र कमज़ोर होना, सांस लेने में दिक्कत होना, इन सभी समस्याओं में आप इस तेल को नाक में डालते हैं तो लाभ होता है। अणु तेल सिर्फ नस्य के लिए ही होता है। इसे आपको गर्दन के ऊपर के सभी रोगों के लिए सिर्फ नाक में ही डालना है। ये तेल सिर्फ नाक में डालने के लिए ही यूज़ किया जाता है। तो चलिए इस बॉटल को ओपन करते हैं। तो इसे यूज़ करना बहुत ही आसान है। इसके लिए आपको अलग से ड्रॉप की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो इसके कैप को प्रेस करते हैं तो ये खुल जाता है।
तो इसके अंदर ये हल्के पीले रंग का तेल आता है। लेकिन यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है कि इस तेल को यूज़ करने से पहले आपको डॉक्टर की सलाह लेना आवश्यक है। तो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो था। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक, शेयर, कमेंट करें और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए प्रोडक्ट के साथ।